दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया पर कारे बेचने वाली कमपनियों के 7-seater कारों के बारे में कौन-कौन से इंग कमपने की कितनी 7-seater कार्ज आती है तो आए ये हम जानते हैं इस वीडियो में लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजे अपने सबी दोस्तों के साथ से कर दीजिस जिससे हमारा मोटिवेशन बढ़े और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को दबाना बिलकुल ना भूले ताकि आप लेटिस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्ट कर सके सुरुवाद करते हैं फर्स्ट पोजिसन से फर्स्ट पोजिसन पर है मारतिस सुकिस कंपणी की सबसे एक olan पैर सेटेशन और और नहीं है यह के लोईस्ट वर्जन की एक भेहन कार है इसके लवा अलावा इसके अलावा आपको इसके ऊपर सेग्मेंट पर एक और कार्ट देखने को मिलती है सुझुकी पर जो है सुझुकी की एटीगा सुजू की एटीगा की कीमत साथ लाग उनत्य जाए से सुरू होकर दस लाग 47,000 के लिए जाती है जो एक M.U.B. मोडल है जो 7-seater कार है और इस कार पर भी आपको पैट्रल और C.N.G. दोनों ही वेरेंट मिल जाते हैं इस कार पर आपको मैनुवल और आट्मेटिक दोनों ही वेरेंट दिये गया है तो आप किसी भी वेरेंट को ले सकते हैं सकेंड वेरेंट सकेंड नमबर पर है सकेंड नमबर पर होंडा है होंडा की सब जो 7-seater कार है वो हैं होंडा की CR-B होंडा CR-B एक SUV मोडल है जिस कार की कीमत 28,37,000 से शरू होकर 29,49,000 के लिए जाती है जो केवाल पैट्रोल और आटोमेटिक एक ही वेरेंट उपर अविलेबल है यानि कि अगर आप होंडा की CR-B क जिस कार की प्राइड़ बाररा लाक असी हजर से सुरू होकर 16,06,000 के ले जाती है जो केवल डीजल और मैनुवल दोन की वेरेंट पर अविलेबल है इसकेंड पोजिशन पर हैं बोलेरो बोलेरो की कीमत 7,87,000 से सुरू होकर 9,24,000 के जाती है जो डीजल और मैनुवल इन दो लेबल है इसके अलबा फोर्थ पोजिशन पर महिंद्रा की तरफ चाती है महिंद्रा के एक्स यूवी 500 महिंद्रा एक्स यूवी 500 की कीमत 14 लाग से शुरू होकर 19 लाग 72,000 कले जाती है जो डीजल पर अवलेबल है लेकिन मैनुवल और अटमिक दोनों ही पर फिप्ट पोजिशन पर है महिंद्रा की तरफ से एल्टुरस G4 महिंद्रा एल्टुरस G4 की कीमत 28,73 यह से शुरू होकर महिंद्रा की मराजो एक M.E.O.B. कार है एक चीज़ आपको ध्यान देनी है फोर्थ पोजिशन पर है रेनॉल्ड रेनॉल्ड की जो कार है उसमें भी आपको केबल एक ही कार मिलती है जो रेनॉल्ड की ट्राइबर है रेनॉल्ड ट्राइबर की कीमत 5,20,000 से शुरू होकर 7, लाग 25,000 के लिए जाती है जो पैट्रोल पर अविलेबल है और मैटनवाल और अट्रमेटिक दोनों ही आपसन आपको इस कार पर मिल जाते हैं फाइप्त पोजिशन पर है फोर्ड फोर्ड गंपनी की 7 सीटर कार है फोर्ड की इंडिवर जो एक मात्रे कार है इसका की कीमत 29, 99,000 से शुरू होकर 35,45,000 के लिए जाती है जो डीजल और अटोमेटिक इनी आपसन पर अविलेबल है पैट्रोल मैनुवल का आपसन आपको नहीं मिलता है शिक्स पोजिशन पर है टोयोटा की तीन कार है सेवें सीटर कार जिसमें फर्स्ट पोजिशन पर है टोयोटा की इन पर अविलेबल है सकेंड पोजिशन पर टोयोटो की तरफ से है फोर्चूनर फोटोटा की फोर्चूनर भी आपको पैट्रोल डीजल इन दोनों ही वैरेंट पर मिलेंगे मैनुवल ऑट्रमेटिक दोनों ही वैरेंट पर मिलें जागी जिसका की कीमत 29,998 यार से शुरू होक का का केवाल एकी वैरेंट पर अविलेबल जो पैट्रमेटिक इन वैरेंट पर अविलेबल है सेविन पोजिशन पर है डपर दैट्सन की गो पलीज वैरेंट यार ने वाले नफर अक कार है इसकार की कीमत 4,25,2000 से शुरूँ होकर 29,992 यार के लेंगे जाती है एड़ पोज जो एक SUV मोडल है और इस कार पर आपको petrol, diesel, manual, automatic यह सभी वेरिंट मिल जाते हैं इसके बाद आती हैं MG की Gloucester जिस कार के price 29,99,000 से शुरू होकर 25,59,000 ले जाती है जो केबल डीजल और automatic इनी वेरिंट पर अविलेबल है 9th position पर है Kia Motors जिस company की 7-seater कारे Kia Carnival Kia Carnival 7, 8 और 9 यह 3-seater पर अविलेबल है जो 24,95,000 लाग के लिए जाती है जो डीजल वेरिंट और automatic इन दोनों ही वेरिंट पर अविलेबल आपको manual और petrol का option नहीं मिलता है 10th position पर है Volkswagen Volkswagen की Tigon All Space यह 7-seater कार है जो 33.24 लाग के लिए जाती है जो केवल एक ही वेरिंट पर अविलेबल है जो डीजल और automatic के साथ में आती है तो यह 10 companies है जिसके companies की 7-seater कार अविलेबल है इसके अलावा Tartar Motors की तरफ देखे तो वहां पर आपको Safari काफी जल्द आने वाली है कुछ दिनों पर launch भी हो जाएगी और इसके बाद आती ही Hyundai तो Hyundai company की 7-seater कार क्रेटा बहुत ही जल्द आने वाली है लास्ट आप दे इयर आ सकती है यह 7-seater कार निसान कंपनी की 7-seater कार की कोई भी खवर नहीं है तो मिलता है उसी पका गए एक नई हल्द वीडियो को साथ तब तक लिए अपना ध्यारों किये जाहिन वने मात्रम